नमस्कार, मसला देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ गौरव राजेंद्र। हरियाणा विधानसभा चुनाव में हार का दंश कांग्रेस को अभी तक चुभ रहा है। किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने भूपेंद्र हुड्डा को लेकर जो बयान दिया है उससे सियासी संग्राम एक बार फिर से छिड़ता हुआ दिख रहा है। तो वहीं गुरनाम चढ़ूनी ने कहा कि हमने कांग्रेस के पक्ष में माहौल बनाया, लेकिन भूपेंद्र हुड्डा की गलतियों से कांग्रेस सरकार नहीं बनी। तो वहीं भाजपा की जीत के बाद राज्य में शपथ ग्रहण समारोह की तैयारियां जोरों पर हैं। बता दें कि कार्यवाहक मुख्यमंत्री नायब सैनी 17 अक्टूबर को शपथ लेंगे। लेकिन आज के मसला में हम सवाल यही पूछेंगे कि हरियाणा में कांग्रेस की हार पर कब तक आखिर संग्राम होता रहेगा। सवाल यह भी कि गुरनाम सिंह चढ़ूनी के बयान के क्या मायने निकाले जाए, और मसला में हम आज जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार चढ़ूनी के बयान पर इतनी राजनीति क्यों गरमाई हुई है। तो इस बीच आपको प्रतिक्रिया सुनवा देते हैं कि
मैं ये मानता हूं कि जो भूपेंद्र हुड्डा है वो अति बुद्धिहीन है। हरियाणा में जो माहौल बनाया कांग्रेस के पक्ष में, वो हमने बनाया था, वो किसान वर्ग ने बनाया था। किसान चलो मेरे को नहीं दी थी, दूसरे दो किसान लीडरों को दे देता, कम से कम लोगों के अंदर ये तो जाता कि हाँ अब किसानों का कौन है जी, बीजेपी वैसे किसानों की दुश्मन कांग्रेस नजदीक नहीं लगाती, फिर कहाँ जाएगी ये? इसलिए हम आप खड़े हुए, रमेश दलाल खड़ा हुआ, हर्ष शिकारा खड़ा हुआ, मैं खड़ा हुआ, और भी कई लोग प्रयास में थे लेकिन वो नहीं हो पाए।
तो सबसे बड़ी वजह क्या रही कांग्रेस की हार की? आप अगर गुरनाम चढ़ूनी से पूछा जाए सबसे बड़ी वजह,
मैं बता रहा हूं ना, सबसे बड़ी वजह ये रही कि इसने किसी से समझौता नहीं किया और कांग्रेस ने इसके ऊपर छोड़ दी। और अब भी मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कांग्रेस हाईकमान को कि अब भी जो विपक्ष का नेता बनाना है वो भूपेंद्र हुड्डा को ना बनाए, क्योंकि पिछले 10 सालों में भूपेंद्र हुड्डा ने विपक्ष की भूमिका नहीं निभाई, किसान यूनियन ने विपक्ष की भूमिका निभाई थी, भूपेंद्र हुड्डा ने विपक्ष की भूमिका नहीं निभाई। और अगर आगे भी ऐसा रहा तो फिर आगे भी मत उम्मीद करना कि कांग्रेस का राज आएगा। अच्छी भूमिका निभानी पड़ेगी विपक्ष की उनको, और वो मजबूत विपक्ष चाहिए, उसके लिए लड़ने वाला आदमी उनको आगे करना पड़ेगा।
तो आपने सुना कि किस तरीके से जो है किसान नेता गुरनाम चढ़ूनी जो है कांग्रेस पर हमलावर दिखाई दिए और साथ ही साथ आज सबसे बड़ी बात उन्होंने कही कि जिस तरीके से पिछले 10 सालों की अगर बात की जाए तो नेता प्रतिपक्ष जिस तरीके से भूपेंद्र सिंह हुड्डा को बनाया जाता है, अगर उनको आगे भी बनाओगे तो यही हार का सामना करना पड़ेगा। इसको लेकर जो है तमाम सारे सवाल हैं। पैनल का तारुफ मैं आपके साथ करवा देता हूं। हमारे साथ रामराजी शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, प्रवक्ता बीजेपी की तरफ से, स्वागत है सर आपका। दिनेश अग्रवाल प्रवक्ता कांग्रेस की तरफ से कांग्रेस का पक्ष रखते हुए नजर आएंगे, बहुत स्वागत है सर आपका भी। सुदेश दहिया किसान नेता है, बहुत स्वागत है मैम आपका। और मनोज कुमार वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत स्वागत है सर आपका। लेकिन शुरुआत जो है मैं दिनेश जी आपसे करना चाहूंगा इस बार, चूंकि आपकी पार्टी को लेकर जो है सवालों के घेरे में है और साथ ही साथ कहा यह भी जा रहा है कि चुनाव हो गए, नतीजे आ गए, अब तो शपथ ग्रहण की बारी है और ऐसे में जो है कांग्रेस अभी तक अपनी हार का जो दंश है या फिर अपनी हार को भुला नहीं पा रही है साहब।
गौरव जी नमस्कार। आज की डिबेट का विषय आपने चढूनी जी को लेकर रखा और आपने जो प्रश्न किया वो कांग्रेस की इस चुनाव में हुई हार को लेकर रखा। मैं दोनों प्रश्नों का उत्तर देना चाहूंगा। सबसे पहली बात तो यह है, अगर कांग्रेस की हार की बात आती है जो आप कह रहे हैं, जनता का आदेश हर पार्टी को स्वीकार होता है, जनादेश सबको स्वीकार होता है, परंतु ये जो चुनावी परिणाम आए हैं इसमें हमें जनादेश कहीं दिखाई नहीं देता। ये परिणाम जरूर है चुनाव के। एक तो इसको ना चुप कर लो पहले, ये जो बदतमीज बीच में खे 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 कर रहा है ना, अगर ऐसे डिबेट करनी है तो मैं छोड़ देता हूं।
दिनेश जी, अभी मैंने डिबेट ओपन नहीं करी, आप जो है एग्रेसिव मोड में एक्टिवेट हो गए।
नहीं नहीं गौरव जी, ये तरीका नहीं है। ये नहीं, ये क्या तरीका है?
दिनेश जी थोड़ा सा संयम रखिए, थोड़ा सा अपनी बात को कंप्लीट कीजिए, कोई दिक्कत नहीं।
आपने मेरे से,
आप जो है दूसरे मेहमानों के पास जाइएगा, थोड़ा सा संयम रखें, थोड़ा सा भाषा शैली का इस्तेमाल सही तरीके से करें।
मैं ये कहना, गौरव
टेलीविजन के तौर पर जो आप बैठे, टेलीविजन पर बैठे हैं सर आप, प्लीज आपसे निवेदन है, आप सभी मेहमानों से निवेदन है जी।
जी, मेरा कहना यह है कि जो चुनावी परिणाम आपको दिखाई दे रहे हैं उसमें जनादेश नहीं है, जनादेश को दबा दिया गया है।
अच्छा।
और इस बात के तथ्य हम पहले भी टीवी चैनल पर रखते रहे हैं, चुनाव आयोग में भी हमने रखे हैं और बार बार उन चीजों को आपके सामने रखा है।
हम्म
जिस तरीके से 99% बैटरी बैकअप मिले, जिस तरीके से जो बैलेट पेपर थे, बैलेट पेपर जो सरकारी कर्मचारी का होता है उसमें जहां भारतीय जनता पार्टी हार रही थी और कांग्रेस के 78 सीटों पर लीड कर रही थी, जब सरकार का कर्मचारी सरकार के खिलाफ था तो सरकारी कर्मचारी का परिवार भी खिलाफ था।
हम्म
तो जब बात आ गई मशीनों की गिनती की, तो वहां पर आकर ऐसा क्या हुआ कि सब कुछ बदल गया।
हम्म
और तीसरी चौथी बातों की अगर मैं बात करूं तो 5 तारीख को चुनाव आयोग कहता है कि 61 दशमलव समथिंग परसेंट वोट कास्ट हुआ है।
हम्म ठीक है, ठीक है संतोष जो है ठीक है। दिनेश जी मैं आपके पास लौटूंगा, टेक्निकल रीजंस की वजह से आपकी वॉइस मेरे को नहीं पहुंच पा रही है। रामराज जी शर्मा जी मैं आपके पास आऊंगा। शर्मा जी आप सुन रहे थे और आपने जी आपने सुना कि किस तरीके से जो है गुरनाम चढ़ूनी जी कह रहे हैं कि कांग्रेस इस माहौल को नहीं बना पाई, हमने पक्ष उनके फेवर में रखा, तमाम सारे।
जाम है। आज तक भाजपा के किसी व्यक्ति
तो क्या यहां पर सवाल यही उठेगा कि जिस तरीके से जो है उन्होंने कहा किसानों ने कांग्रेस के पक्ष में क्या जो माहौल बनाया उनके हिसाब से जो वो कहते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या सिर्फ ये राजनीति समझी जाए, सत्ता के लिए समझा जाए?
चढ़ूनी साहब की बात के ऊपर, हाँ मैं एक बात कहना चाहूंगा चढ़ूनी साहब की
रामराज
पहले इनको चुप करो,
बात के ऊपर।
जी,
इनको चुप करो, पहले इनको चुप करो पहले।
दिनेश जी कंप्लीट कीजिए अगर आप करना चाह रहे हैं एक सेंटेंस में।
गौरव जी, सवाल मेरे से आपका किससे है?
जी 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 दिनेश जी आप एक लाइन में सेंटेंस कंप्लीट कर दीजिए, अभी आपकी आवाज मुझे ब्रेक हो रही थी इस वजह से।
मैं ये कह रहा हूं कि चढ़ूनी साहब के बयान का अभी तक ये नहीं पता कि वो उनका व्यक्तिगत बयान है या उनकी यूनियन का बयान है या पूरे देश के जितने 36-37 किसान संगठन थे उन सभी किसान संगठनों का बयान है।
हम्म हम्म हम्म
अभी तक चढ़ूनी साहब ने एक तो ये क्लियर नहीं करा, अगर उनका निजी बयान है तो निजी बयान है तो वो राजनीतिक बयान है उनका।
हम्म हम्म
वो किसानों को लेकर अगर बयान देते हैं तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि क्या 3 काले कृषि कानून उनको स्वीकार थे?
जी हम्म
क्या बिना एमएसपी की गारंटी के समझौता उनको स्वीकार था?
हम्म
तो किसानों ने जो आंदोलन किया वो आंदोलन जो था वो किसानों का आंदोलन था। कांग्रेस उनके आंदोलन में उनके साथ खड़ी थी।
हम्म
हमारे पक्ष में माहौल बनाने वाले इसके अंदर कौन सी बात आ गई इसमें? हम विपक्षी दल हैं और विपक्षी दल का काम होता है कि जनता के किसी भी वर्ग के साथ अगर अन्याय हो रहा है तो उसके साथ खड़े होना, मजबूती से उसकी बात को रखना।
ठीक है
हमने किसान की बात को रखा तो इसमें कांग्रेस के पक्ष में माहौल बनाने वाली जो बात वो कह रहे हैं, मुझे समझ नहीं आता कि ये बात कहां से आई, कैसे आई।
ठीक है ठीक है, आपको समझ में नहीं आ रहा। दिनेश जी मैं आपके पास लौटूंगा और भी तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एक एक प्रतिक्रिया मैं उनसे लेना चाहूंगा। शर्मा जी आपका क्या टेक है? संतोष जी मैं आपके पास आ रहा हूं, संतोष जी मैं आपके पास आ रहा हूं, चूंकि आप ही से सवाल है उनका और आप ही का मुद्दा है, तो मैं आपसे जरूर जो है मैं आपसे समय लेकर जो है आपसे सुनना चाहूंगा। रामराज जी ओवर टू you, क्या कहना चाहेंगे?
देखो, जिस तरह से गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कांग्रेस के ऊपर आरोप लगाया है, कांग्रेस ने वादा खिलाफी करी, हमने माहौल बनाया और इन्होंने ये किया, उन्होंने वो किया, इससे ये साफ साफ जाहिर होता है जो हम अक्सर आपकी हर टीवी डिबेट में बोलते थे जो ये माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, जो गांव में अफरा तफरी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये किसान के बेस में कांग्रेसी कार्यकर्ता है और वो चढूनी जी ने उसके ऊपर मोहर भी लगा दी। तो इससे ये साफ साफ जाहिर होता है बस कांग्रेस की और ये जो किसान नेता बना रखे थे इनके बीच में कोई गहरी डील हुई थी, डील, और वो डील के अनुसार ये कांग्रेस पार्टी ने वायदा नहीं निभाया, इसलिए चढूनी जी उस डील के बारे में बता रहे हैं। तो इससे ये साफ साफ जाहिर होता है कि कांग्रेस पार्टी ने अफरा तफरी करने की कोशिश करी, प्रदेश की जनता को बरगलाने की कोशिश करी, लेकिन हमारे प्रदेश की देवतुल्य जनता जनार्दन है वो इनके बहकाई में नहीं आई। इनकी ठगी ठोरी की दुकान बंद होगी, इनकी काठ की हंडी एक बार चढ़नी थी चढ़ चुकी है और आगे इनकी जनता ने इनको सबक सिखाया। एक प्रतिशोध की भावना थी, इन्होंने झूठ बोला संविधान बदला जा रहा है, इन्होंने झूठ बोला आरक्षण खत्म किया जा रहा है, इन्होंने झूठ बोला बहनों के खाते में 1 लाख आएंगे, 8,500 रुपए महीना आएंगे, खटाखट फटाफट फटाफट फटाफट, वो खटाखट फटाफट वाले भागे भागे फिर रहे हैं। और बहनों झूठे गारंटी कार्ड जो इन्होंने बांटे थे वो ले लेकर इनके पीछे पीछे दौड़ रही है। इनकी झूठ का पर्दाफाश हो गया और चढूनी की उसे क्या नाम है स्टेटमेंट से साफ साफ जाहिर होता है वह कांग्रेस पार्टी ने किस तरह से प्रदेश का माहौल बनाने की कोशिश करी और इन किसान नेताओं के साथ कोई गहरी डील थी, जो इनकी डील के अनुसार कांग्रेस पार्टी ने वो वायदा नहीं निभाया, इसलिए चढूनी जी ने वो साफ साफ प्रदेश की जनता को बता दिया। क्योंकि बरगलाया था कांग्रेस पार्टी ने, डील की थी, इन चढूनी गुट से इनसे किसान नेताओं के पकड़ पकड़ के लाए थे, कहीं यूपी से लाए, कहीं कहीं से लाए, कहीं कहीं से लाए, प्रदेश का माहौल बिगाड़ने की कोशिश करी थी। लेकिन हमारे प्रदेश की देवतुल्य जनता जनार्दन जो भगवान का रूप है, इन घमंडियों को, इन झूठों को, जो झूठों की फैक्ट्री लगा रखी है, ये सामने आपका बैठा है, ये इसके इसमें भी रावण जितना घमंड था, ये मेरे को धमकी देता था, पता नहीं क्या क्या बोलता था। मैं तो इसके उम्र का लिहाज करता हूं, मैं मेरे से उम्र में बड़ा है, इसलिए मैंने इसके बारे में कुछ नहीं बोला। मैंने ये कहा वह प्रदेश की देवतुल्य जनता जनार्दन को ऊपर छोड़ते हैं, वह जनता सब देख रही है और जनता ने इनका बदला लिया।
हाँ रवाना मैं आपके पास।
इस तरह से ये बौखलाहट में आप भी अपने सोलह पड़ रहा है, मेरे को ये शक है कभी इसका हार्ट फेल ना हो जाए, इतना इतना ये वेंटिलेटर पर चले गए हैं, अब ये कोमा में जाने की बारी है। जिस तरह से कूद कूद कर पड़ रहे हैं, इनकी घमंड का पर्दाफाश करा जनता ने। ये अपना आप ही मंत्रिमंडल बनाने लगे थे, अपने आप ही विभागों का बंटवारा करने लगे थे। अरे मेरे भाई, जनता भगवान का रूप है, हम तो उसको भगवान कहते हैं और आप उसको क्या कहते हैं, राक्षस। और कहते हैं आपका नेता कुरुक्षेत्र की धरती में खड़ा होकर मैं श्राप देता हूं, बीजेपी का वोटर राक्षस है, राक्षस है। अरे तेरा श्राप तो दुर्वासा मुनि का श्राप है क्या?
शराब उसको दीजिए जिसने तेरे को हरियाणा की राजनीति से बाहर कर दिया, रास्ते में जाकर एमपी राज्यसभा का चुनाव लड़ना पड़ा।
ठीक
ये जनता भगवान का रूप है। कल तक आपका वोटर दिया, आज हमारा वोटर है। हम अच्छा काम करेंगे तो आगे आगे जनता का ऐसे आशीर्वाद मिलता रहेगा और 20-25 साल तक हमारी सरकार ऐसे ही चलेगी, क्योंकि जनता भगवान है और भगवान का हम सेवा करेंगे तो भगवान हमारे को ऐसे आशीर्वाद देता रहेगा। अब ये बौखलाहट में उलझुल बातें बोलते हैं, ये इनको मेरे को डर है, कोमा में तो ये अभी पहुंचने वाले जैसे ये उलझुल ये कूद रहे हैं।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है सर, ठीक
तो जनता ने इनकी झूठ का पर्दाफाश करा, इन्होंने झूठ की फैक्ट्री लगा रखी थी और जनता जाग चुकी है, इनकी ठगी ठोरी की दुकान बंद हो चुकी है और जनता की इनकी काट की हंडी, इनकी रणनीति चढ़ चुकी है।
ठीक।
ये मैं हाथ जोड़कर देवतुल्य जनता जनार्दन जो प्रदेश की हमारी जनता भगवान का रूप है, मैं उनका हार्दिक धन्यवाद करता हूं जनता का।
आ रहा हूं, मैं आऊंगा जी। दिनेश जी लौटूंगा मैं आपके पास जी।
इस तरह से तीसरी बार केंद्र में हमारी सरकार बनाई है, ऐसे ही हरियाणा में भी उन्होंने आशीर्वाद देकर दूसरी बार आदरणीय नायब सैनी जी को उन्होंने आशीर्वाद दिया और दूसरी बार वो सीएम बनने जा रहे हैं और तीसरी बार उन्होंने हमारी सरकार बनाई है।
हम्म हम्म
मैं देवतुल्य जनता जनार्दन का धन्यवाद करता हूं और विश्व के सबसे लोकप्रिय और ताकतवर प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी की नीतियों की जीत हुई है, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों की जीत हुई है और हमारे प्रदेश के देवतुल्य मुख्यमंत्री जो बहुत ही मिलनसार हैं, जन जन के चेते हैं और छठी बरादरी के मसीहा हैं, और वो 58 साल के बाद में हमने ओबीसी समाज से सीएम बनाया।
हम्म
इन्होंने ना तो एससीबीसी समाज से कोई सीएम बनाया और ना इन्होंने डिक्लेयर किया।
ठीक है सर, ठीक है,
इसे साफ साफ जाहिर होता है ये एससीबीसी समाज से।
ठीक है, मैं प्रतिक्रिया ले लेता हूं सर, मैं आपके पास लौटूंगा। शर्मा जी मैं आपके पास आऊंगा। संतोष जी सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहता हूं और दिनेश जी मैं आपके पास भी आऊंगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिए।
नहीं नहीं, मेरे पास आने की जरूरत नहीं है, आप इसी का ध्यान लेते रहिए प्लीज।
नहीं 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 सर, देखिए संतोष जी इंतजार कर रही हैं,
नहीं नहीं नहीं, आपने जिस तरीके की आप डिबेट कराई है, बड़ी शर्म का विषय है ये। आप अपने आप को नेशनल टीवी चैनल कहते हो, अरे एक बदतमीज आदमी बदतमीजी कर रहा है, आप रोक नहीं रहे उसको,
अरे
मैंने सर रोका है और पहले ही निवेदन किया है।
क्यों रोका आपने उसको?
दिनेश जी आपको बड़ी शिकायत रहती है। दिनेश जी एक बात सुनिए मेरी,
आपने उसको पूरी छूट दी है, हर बात
नहीं नहीं मेरी आप सुनिए, मैंने पहले ही निवेदन किया है सभी मेहमानों से।
नेशनल चैनल कहते हो आप,
दिनेश जी मैंने सभी मेहमानों से निवेदन किया था कि आप अपनी भाषा का,
कौन सी आप कराइए उससे डिबेट।
नहीं नहीं मैं आपके पास आ रहा हूं। अरे दिनेश जी सभी को समय देना मेरा काम है और सभी की बात सुनना मेरा काम है।
वो रावण की तरह हंस रहा है, आप रोक नहीं सकते उसको।
मैं बीच में रोके आपके पास कैसे आ सकता हूं जब आपने अपनी बात को कंप्लीट कर लिया? तो आपने अपनी बात को कंप्लीट कर लिया दिनेश जी, आपने अपनी बात को कंप्लीट कर
जनता देख रही है, जनता भगवान का रूप है।
कुछ नहीं हमारी बात पूरी नहीं होने दे रहे आप।
लिया। अगर आपने बात कंप्लीट नहीं की होती तो मैं आपके पास आता। सुनिए, मैं अगर आपने कोई अपनी बात कंप्लीट नहीं की होती दिनेश जी के पास वापस लौटा, लेकिन आपने बात को कंप्लीट किया एंड then मैंने उनको चांस दिया उन्होंने, और शुरुआत में ही जब आपने जिस तरीके से बिहेव किया उसी तरीके से जो है मैंने निवेदन भी किया, मैंने निवेदन किया कि आप जो अपनी भाषा की गरिमा को बनाए रखेंगे।
कितने विज्ञापन रखे आपने,
दिनेश जी आपको शिकायत बहुत रहती है, आपको समय पूरा देता हूं, आपको पूरी तरीके से सुनता हूं।
मुझे शिकायत नहीं रहती, वो बदतमीजी कर रहा, आपने एक बार नहीं रोका उसको।
अगर मैं सवाल करूंगा तो आपसे जवाब बनेगा नहीं। मैं आ रहा हूं आपके पास, लौटूंगा महाराज, प्रभु मैं लौट रहा हूं आपके पास।
नहीं, वो आदमी वो मेरे बीच में हंसने लगा है जब मैं बोल रहा हूँ, वो रावण की तरह हंस रहा है, एक बार नहीं रोक रहा उसको।
नहीं, आप क्या कर रहे हैं वहां पर, कौन हंस रहा है, कैसे हंस रहा है सर? लेकिन आपकी आवाज मुझे मिल रही है, आपकी आवाज मुझे मिल रही है, किसी की हंसी नहीं।
तो ये बदतमीजी चलेगी क्या तुम्ही अंदर?
ठीक है संतोष जी मैं आपके पास आना चाह रहा हूं।
नहीं, बदतमीजी।
संतोष जी मेरी आवाज सुन पा रहे हैं आप?
जी जी, सबसे पहले तो आपको जो जितने भी आपके दर्शक हैं उन सबको मेरा नमस्कार।
जी। हम्म
देखिए, जो सबसे पहली चीज तो ये है कि जो कांग्रेस से भी हैं और बीजेपी से भी हैं, दोनों के दोनों जो एक मर्यादा है ना उनको लांघ रहे हैं।
हम्म
ये वार्तालाप करने का कोई तरीका है ही नहीं, क्योंकि एक सेंसिबल तरीके से आदमी को बात रखनी चाहिए।
जी, हम्म
कितनी गलत बात हो उसको भी आप तरीके से रख सकते हो।
हम्म
ऐसा नहीं है कि आप अभद्र भाषा का प्रयोग करेंगे तब भी आपकी बात सुनी जाएगी।
नहीं, मैंने सबको निवेदन किया है जी।
तो मेरा इन दोनों महानुभावों से मेरा अनुरोध है, मेरा अनुरोध है इन दोनों महानुभावों से कि शब्दों का नियंत्रण रखिए और भाषा का जो है मर्यादा बहुत जरूरी है। मैं अब अपनी बात रखती हूँ।
हम्म
सबसे पहली चीज तो जो चढूनी जी ने जो अभी स्टेटमेंट आई है वो मैं उसको बिल्कुल सिरे से खारिज करती हूँ, क्योंकि किसानों ने माहौल बनाया का मतलब क्या है?
हम्म
उसका मतलब तो ये हुआ कि किसान कांग्रेस के पक्ष में खड़ा होकर आंदोलन कर रहा था, ये मतलब तो उसका ये निकला। लेकिन मैं इस बात का खंडन करती हूँ, किसान एमएसपी के लिए लड़ रहा था, 3 जो कानून आए उसके लिए किसान लड़ रहा था और वो लड़ाई 13 महीने तक चली, 750 किसान शहीद हो जाते हैं। सरकार के द्वारा सड़कों पे दीवारें पहली बार देखी है। रास्ता रोकना एक अलग चीज है, लेकिन सड़कों पे दीवारें खड़ी कर देना, किले गाड़ देना, और जब दूसरी बार उनको एक आश्वासन दिया कि हम एमएसपी देंगे, आप आंदोलन वापस ले लो, 750 किसानों की शहादत हो जाती है।
हम्म
और उनके आश्वासन के बाद जब किसान वापस अपने घर आता है उसके बाद उनको एमएसपी नहीं मिलती है, किसानों को दोबारा से धरने पर बैठना पड़ा। और जब दोबारा से धरने पर किसान बैठा तो उनके ऊपर ड्रोन से हमले हुए, जिस तरह से आतंकवादियों के ऊपर हमले किए जाते हैं। ये देश का दुर्भाग्य मानती हूँ कि किसान जो अन्नदाता है उसके ऊपर इस तरह से ड्रोन से हमले किए गए, वो दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म
दूसरी बात, क्या किसानों ने माहौल बनाने की अगर मैं बात कहूं तो क्या खिलाड़ी जो पहलवान बेटियां बैठी थी, जो अपनी अस्मिता की बात कर रही थी, जो लड़ाई लड़ रही थी, एक ऐसे बाहुबली के साथ या उसके अगेंस्ट कहो कि उसके अगेंस्ट ये कितनी बड़ी लड़ाई लड़ रही थी, जिसके ऊपर 50 से ज्यादा मुकदमे दर्ज है।
हम्म हम्म
ऐसा कोई क्राइम नहीं है जो बृजभूषण ने ना किया हो। वो ये कहते हैं मीडिया के सामने कि मैंने तो गोली भी मारी है सामने और आदमी मर गया था। टाडा के तहत वो जेल में जा चुके हैं, उसके बावजूद उनके अगेंस्ट सरकार के द्वारा कार्रवाई ना होना, ये ऑटोमेटिक माहौल बन जाता है। 13 महीने तक किसान आंदोलन करता है, ये ऑटोमेटिक माहौल बन जाता है। अग्निवीर एक बहुत बड़ी समस्या है हरियाणा के लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ का युवा या तो स्पोर्ट्स में जाता है या देश की सेवा करता है। दोनों ही जगह पर उनके लिए रास्ता रोकना पड़ रहा है या रुक रहा है, आप ये समझ लें। अगर आप सुबह सुबह किसी भी स्टेडियम या किसी सड़क पर जाते थे तो सैकड़ों जो स्टूडेंट्स हैं वो सड़कों पे दौड़ते हुए नजर आते थे। जब उनसे पूछा जाता था कि आप किस चीज की तैयारी कर रहे हैं, तो वो ये कहते थे कि हमने देश की सेवा करनी है, हमने फौजी बनना है। लेकिन आज वो सड़कें सुनसान है, वो ग्राउंड सुनसान है, वो बच्चे आज नहीं दौड़ रहे हैं, क्योंकि उनको मालूम है कि 4 साल की जो अग्निवीर लेकर आए हैं योजना, ये उनके लिए सही नहीं है। 4 साल के बाद वो लोग कहाँ जाएंगे? ये इस तरह की समस्याएं थी जो बीजेपी के अगेंस्ट माहौल बना रही थी। महंगाई, बेरोजगारी एक अलग चीज है, इससे भी ज्यादा जो एक बहुत बड़ी बात है वो महिलाओं का एक बहुत बड़ा मुद्दा है। आप देखिए, उड़ीसा कांड है, कहीं कलकत्ता कांड है, कहीं मणिपुर कांड है, ऐसे ऐसे कांड हुए हैं कि महिलाओं की इज्जत को बचाना मुश्किल हो रहा है। जो इतना बड़ा नारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का एक शुरुआत की थी, एक उम्मीद महिलाओं को लगी थी कि महिलाएं सुरक्षित रहेंगी, लेकिन आज जो महिलाओं के साथ हो रहा है, हर रोज दो बलात्कार, हरियाणा में तो डकैती, फिरौती, बलात्कार, मर्डर हर रोज का एक जैसे होता है ना एक रूटीन का काम, ये रूटीन का काम हो गया और सरकार नकेल नहीं कर रही है, इसलिए बीजेपी के अगेंस्ट माहौल बना था। ये भी बात सही है कि कांग्रेस की हार कांग्रेस के कारण हुई है, क्योंकि कांग्रेस इतना इलेक्शन नहीं लड़ रही थी जीतने के लिए जितना आम जनता लड़ रही थी। लोग चाहते थे बीजेपी से छुटकारा, क्योंकि लोगों को दिक्कत थी बीजेपी से। कांग्रेस तो ठीक है, आप सत्ता में आई नहीं आई, 10 साल रह ली, अब 15 साल और रह लेगी, और 5 साल नहीं आई तो भी क्या फर्क पड़ जाएगा। समस्या लोगों की है, आम जन की है। आम जन को बहुत ज्यादा समस्याएं हैं। जो सिलेंडर 400 रुपए में मिलता था वही सिलेंडर 1150 में मिलता है। रसोई जो दाल दपाल जो 50-60 रुपए किलो मिलती थी वो 175 रुपए किलो हो रही है। जो तेल 50-60 रुपए किलो मिलता था वो 225 रुपए किलो मिलता है, लीटर मिलता है। तो आज समस्याएं महिलाओं के साथ, युवाओं के साथ, किसानों के साथ वो सब है। अब मैं देख रही थी जीरी सड़कों पर पड़ी है, अभी उठान बहुत कम हुआ है। क्यों नहीं बारिश से पहले उठान होता है? ऐसी कोई स्कीम सरकार, कोई भी सरकार आती है लेकर ही नहीं आती। किसान को हमेशा पीसा जाता है। खाद उनकी कम कर दी और रेट उसका बढ़ा दिया। बीज आप देखो, एक मैं आपको छोटा सा उदाहरण दूंगी। 1 किलो गेहूं पैदा करने के लिए 5 लीटर पानी चाहिए। 1 लीटर जो पानी है वो 20-22 रुपए का मिलता है। 5 लीटर पानी 100 रुपए का हो गया। मैं मतलब मोटा मोटा आप लगा लो। और गेहूं कितना है? 22 रुपए किलो, जिसमें खाद है, अगले की मेहनत है, बीज है, खेत है, उसका बहाई है, गुडाई है, वो सब चीजें अलग है, वो तो मैं गिन ही नहीं रही, मैं केवल पानी की बात कर रही हूँ। ये साइंस कहती है कि 1 किलो गेहूं पैदा करने के लिए 5 लीटर पानी कम से कम चाहिए, लेकिन 5 लीटर पानी तो 100 रुपए का और 1 किलो गेहूं 20 और 22 रुपए का। ये दुर्भाग्य इस देश का। वो लोग कृषि मंत्री बनते हैं जिनको मालूम नहीं घिया का कोई पेड़ हो है, घिया जमीन के नीचे ला गए है, जमीन के ऊपर ला गए है, या उसकी कोई बेल हो है। ऐसे लोग जब मतलब कृषि मंत्री बनेंगे तो किसानों के लिए वो क्या सोचेंगे? आप देखो ना, जो अडानी अंबानी का पैसा रातों रात मतलब उनका माफ कर दिया जाता, वो भी करोड़ों अरबों रुपए में, और किसान एक एमएसपी मांग रहा है, वो भी नहीं दिया जाता है सरकार के लिए। उसके लिए कमेटी के ऊपर कमेटियां बैठती हैं, फिर कहते हैं नहीं हमारा इतना देने का ब्योंत नहीं है, सरकार के ऊपर बर्डन पड़ेगा। जब तुम लाखों करोड़ रुपया एक अडानी अंबानी जो लोग किसी काम के नहीं है उनके ऊपर तुम इतना वो कर देते हो, तो फिर किसान को क्यों नहीं?
लेकिन मैडम नहीं, ठीक है संतोष जी, लेकिन सवाल मेरा आपसे ये था कि जिस तरीके से बयान सामने आया है उससे क्या ताल्लुकात हैं और उसको जो है आप किस पैमाने से आंकती हुई नजर मतलब आ रही हैं, कौन से पैमाने से?
सब खा जाते हैं।
जी
देश में हर पॉलिसी ऐसी ही बढ़ती है, कोई सरकार आ जाए। दुर्भाग्य इस बात का है, क्योंकि किसान को तो पिसना है पिटना है। वो कहते हैं ना कि जो जनता है ना, वो तो अगर पांडवों का राज हो तो वह द्रौपदी है, उसका चीर हरण होना ही होना, और राम राज्य है तो वह सीता है, उसका फिर भी हरण होना।
ठीक है, चलिए मनोज जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, थोड़ा सा एनालिसिस उन्होंने भी किया होगा। ठीक है मैम, मैं आपके पास लौटूंगा, लेकिन मनोज जी पत्रकार के तौर पर जो है आपने इस जो बयान गुरनाम चढूनी जी ने दिया है उसके मायने क्या निकाले हैं सर, क्या समझ पा रहे हैं, किस तरीके से जो है आखिरकार इस बयान को लेकर राजनीति गरमाई हुई है? मनोज जी।
बयान को लेकर राजनीति डेफिनेटली करवाएगी, क्योंकि स्टेटमेंट ऐसी है, इस स्टेटमेंट को कोई भी सुनेगा डेफिनेटली उसको ऐसा ही लगेगा।
ठीक है मनोज जी।
कांग्रेस
जी
जहाँ तक ये इशू का बात है, और मुझे ऐसा नहीं लगता है कि दिनेश जी को गुस्सा आना चाहिए, क्योंकि जस्ट भारतीय जनता पार्टी जिस तरह हमको मुझे कंप्लीट करने दीजिए सर, पहले मुझे।
आप सुनिए, देखो मेरी बात सुनो। आप यहाँ आए हैं अपनी बात रखने के लिए, लेकिन दूसरी पार्टी का प्रवक्ता आपके ऊपर एक रावण की तरह बीच में अट्टहास कर रहा है और एंकर उसको रोक नहीं रहे। और जब उनको मौका मिला बोलने का तो मैं तो उनके बीच में नहीं बोला, लेकिन उनके शब्द देखिए आप किस तरीके के गलत शब्दों का वो लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन एंकर बीच में बिल्कुल नहीं रोक रहे उनको।
मैंने आप एक बात बताइए, मैंने आपको समझाया था, आपसे पहले भी, उनसे पहले भी उनको समझाया था।
मैं आपसे ये कह रहा हूं सर, मैं आज तक किसी के बीच में नहीं बोला, मैं कभी किसी के बीच में नहीं बोला, मैं कभी किसी के बीच में नहीं बोला, लेकिन ये रामधारी शर्मा जिस टीवी पर जाता है, जहां भी जाता है, हमेशा हर जगह इन्होंने एक बना रखा है फार्मूला कि कांग्रेस वाले को तो बोलने ही नहीं देना।
सर दिनेश जी आपकी शिकायत बड़ी अलहदा होती है, आपकी शिकायत बड़ी अलहदा होती है। आप एक बात बताइए, आप जिस तरीके से आप सभी का सभी मेहमान आके टेलीविजन पर किस तरीके से संयम के साथ में अपनी कौन सी भाषा की इस्तेमाल करेंगे, किस भाषा का जो है परिचय देंगे, वो आप समझिए, क्योंकि आप मुझसे बात नहीं कर रहे हैं, जनता से सीधा टॉक कर रहे हैं आप।
अब हमारी बहन बोल रही थी, मैं बोल रही थी तो वो चुप बैठे थे, लेकिन मैं बोलूंगा तो मेरे बीच में जो वो बोलते।
ठीक है दिनेश जी, मैं आपके पास आऊंगा, आपके सभी जो सवालों का जवाब लूंगा। मनोज जी, आखिरकार मैं आपसे जानना चाह रहा था, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के लिए मुझे यहां पर रुकना पड़ रहा है। ब्रेक के उस पार जो है मनोज जी, मैं आपसे समझने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से जो है गुरनाम चढूनी के बयान के मायने निकाले जा रहे हैं, आखिरकार उनके बयान पर क्यों इतनी राजनीति जो है गरमाई हुई। एक छोटा सा ब्रेक, फौरन हाजिर होते हैं।
Through constant innovation, the group provides its clients with value-added, environment-friendly products. We are committed to provide quality products and services at optimum cost with the continuous improvement in the quality management system. Producing high-value paper, making us India's largest producer of branded papers, fine papers and packaging broad segments. Focused on customers in all our operations. Hence, extensive investments are made towards people and people practices. KRPL, world's leading eco-friendly paper from agro-residue.
नमस्कार दोस्तों, एक बार एक सज्जन ट्रेन में अपने 25 वर्ष के बेटे के साथ सफर कर रहे थे। ट्रेन की खिड़की से बाहर देखकर लड़का चिल्ला रहा था, पापा देखो पेड़ पीछे भाग रहे हैं। पिता मुस्कुराया, लेकिन पास बैठा व्यक्ति इस युवक के बचकाने व्यवहार से थोड़ा परेशान हो गया, उसको अजीब सा लगा। थोड़ी देर बाद लड़का फिर चिल्लाया, पापा देखो कितने रंग बिरंगे सुंदर पहाड़ हैं, बादल हैं, नदियां हैं। पिता फिर मुस्कुराया, लेकिन पास बैठे व्यक्ति से अब नहीं रहा गया। उसे लगा शायद ये लड़का कुछ मानसिक समस्या वाला है, मेंटली रिटार्डेड है। उसने पिता को कहा, भाई साहब आप अपने बेटे को किसी अच्छे डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाते? पिता ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ दिखाया था, कल तक ये नेत्रहीन था, अब इसकी आंखों की रोशनी वापस आ गई है और इसे दिखने लगा है, इसीलिए इसे ये सब कुछ नया नया सा लग रहा है। दोस्तों, किसी के बारे में कोई धारणा बनाने से पहले उसकी सच्चाई को भली भांति जानना चाहिए। हो सकता है वास्तविकता कुछ और ही हो। कहते हैं ना, जो दिखता है वो होता नहीं, जो होता है वो दिखता नहीं। जनाब, देखकर परखना छोड़ो और लोगों को समझना सीखो। नमस्कार।
मैं क्या जी सब जानते हैं, जहां दिखे मारियो, अपना समझ के खा लियो।
तुम हुस्न परी तुम जाने जहां हो, इतनी हंसी ढूंढे तितलियां।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका मसला में। लगातार चर्चा जो है गुरनाम चढ़ूनी के बयान को लेकर हो रही है। हरियाणा की सियासत में एक बार फिर से जो है नई गर्माहट यहां पर आती हुई साफ तौर पर नजर आ रही है। इतने जो बयान दिया है उसको लेकर इस सभी बयान के क्या मायने निकालते हुए राजनीतिक गलियारे में पार्टियां दिखाई दे रहे हैं, नुमाइंदे किस तरीके से नुमाइंदगी करते नजर आ रहे हैं, इस पर चर्चा कर रहे हैं। और ब्रेक से पहले जो है मनोज जी, मैं आपसे सवाल किया था तो मैं आप ही से जो है शुरुआत करना चाहूंगा और फिर जो है तमाम हमारे साथ जुड़े मेहमानों के पास जाऊंगा। मनोज जी, क्या मायने और किस तरीके से जो है आकलन करते हुए नजर आ रहे हैं?
जहां तक गुरुनाम जी की अगर बात है तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि उनका स्टेटमेंट का कोई महत्व है अभी, क्योंकि उन्होंने खुद जो है इलेक्शन लड़ा था कांग्रेस के खिलाफ और वो हार भी गए। और पंजाब में भी जो है उन्होंने संयुक्त संघर्ष पार्टी का निर्माण किया था और 10 सीट पर लड़े थे और वो भी वहां पे भी हार गए थे। 2019 में भी वो जो लाडवा से इलेक्शन लड़े थे वो भी हार गए थे। भले वो एक किसान नेता के रूप में कुछ मुद्दों पर उन्होंने प्रदर्शन किया और लीड किया, ये बात तो ठीक है, लेकिन जब आप इलेक्शन हार जाते हैं और उसके बाद इस तरह का स्टेटमेंट देते हैं तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि इसका कोई महत्व है। और स्वाभाविक है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई है और इस तरह के अगर स्टेटमेंट आएंगे तो स्वाभाविक है कि वो तो मुद्दा उठाएंगे ही। और हमारे यहाँ अगर प्रदर्शन की अगर बात करें तो हमारे यहाँ हर 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन में हर स्टेट्स में, चाहे नेशनल लेवल पे, चाहे पानी को लेकर के हो, चाहे ओपीएस को लेकर के हो, चाहे जॉब को लेकर के हो, चाहे रिजर्वेशन को लेकर के हो, और ऑल the political parties, चाहे रीजनल हो चाहे नेशनल हो, उनको वहां पे जाते हैं और सपोर्ट करते हैं। तो ऐसा ही नहीं है कि अगर वो सपोर्ट करिए तो ये मतलब नहीं हुआ कि अगर कोई रिजर्वेशन को लेकर के, चाहे वो पानी को लेकर के कोई प्रदर्शन कर रहा था तो उन्होंने पर्टिकुलर पार्टी को सपोर्ट किया और एक मूवमेंट बनाया। तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि इस तरह का स्टेटमेंट देना चाहिए और ऐसा होता भी नहीं है। तो अभी के समय में मुझे ऐसा नहीं लगता है कि इसका कोई रेलिवेंस है। अगर कोई फार्म एजिटेशन को लेकर के, कोई मुद्दा को लेकर के अगर कोई गुरनाम जी कोई इशू को अगर आगे बढ़ते हैं दूसरे मुद्दे को लेकर के, चाहे एमएसपी लीगल गारंटी के बारे में वो कर रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अभी इलेक्शन हारने के बाद ही इस तरह का स्टेटमेंट देना, कांग्रेस पार्टी तो अभी वो रिव्यू कर ही रही है कि उन्होंने क्यों हारा, और उसी बीच इस तरह का स्टेटमेंट कि मैंने आपको बहुत सपोर्ट किया, अगर आप सपोर्ट करते तो आप इलेक्शन नहीं लड़ते, अपने परिवार से क्यों इलेक्शन लड़ा?
हम्म हम्म
तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कोई इस स्टेटमेंट का कोई महत्व है। और स्वाभाविक है कि भारतीय जनता पार्टी इसको उठाएगी, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ फार्म एजिटेशन पिछले 2 साल से चल रहा है, तो स्वाभाविक है ये उठाएगा ही।
हम्म हम्म हम्म
और जिस तरह से यूनियन मंत्री भी बोले कि अब फार्म एजिटेशन जो है, जो भी हो रहा था, फार्म लीडर्स को एक्सपोज कर दिया है क्योंकि वो पर्टिकुलर पार्टी को वो जो सपोर्ट कर रहे थे, तो ये सब चीज तो अब सुनना ही पड़ेगा। जिस तरह से अगर भारतीय जनता पार्टी की इस तरह से जीत हुई है तो वो तो सेलिब्रेट करेंगे ही और बोलेंगे।
ठीक ठीक है मनोज जी। दिनेश जी आपके पास आ रहा हूं मैं, और अब आप बोल सकते हैं क्योंकि और सवाल भी मेरा यही है। चढ़ूनी जी को लेकर इन्होंने कहा है कि देखिए ये स्टेटमेंट जो है निराधार हो सकता है, हो सकता है उनका अभी औपचारिक जो है उनकी तरफ से नहीं आया बयान कि ये मेरा निजी तौर पर है कि पार्टी के तौर पर है, किसानों की तरफ से, ठीक है, लेकिन उन्होंने एक बात कही है कि आपकी पार्टी को जो है अभी गंभीरता से जो है सोचने की जरूरत है कि किस तरीके से जो है आपने बैकफुट पे जाकर जो है चुनाव में हार मिली है और उन हारों के किस तरीके से जो परिणाम आपके सामने आए हैं, तो आपको कहीं ना कहीं जो माहौल उन्होंने बनाकर दिया था ऐसा वो कह रहे हैं, तो क्या आप भी जो है सहमति व्यक्त कर रहे हैं इस मामले से कि आपको भी जो है परिवर्तन करने की आवश्यकता? दिनेश
गौरव भाई देखिए, जहां तक बात है सुझाव देने का
जी।
कि कांग्रेस पार्टी से क्या कमियां रह गई, क्या खामियां रह गई, उस पर ये हमारी हरियाणा प्रदेश की पूरी की पूरी जनता में से कोई भी आदमी अगर अपना सुझाव देता है तो उसका स्वागत है।
हम्म
सुझाव देना अलग चीज है और सुझाव पे पार्टी गौर भी करती है कि अगर हमारी कोई कमियां रही है, हमारी कोई खामियां रही है, हम उन्हें दूर करने का प्रयास भी करेंगे और प्रयास ये करेंगे कि कोई कमी हमारी रही है तो आगे ना हो। लेकिन ये शब्द बोलना कि हम लोगों ने कांग्रेस के पक्ष में माहौल बनाया था, ये शब्द देखिए, इनका मैं विरोध क्यों करता हूं।
हम्म
2012-13 में एक आंदोलन चला था दिल्ली के अंदर, स्वामी रामदेव जी ने चलाया था काले धन को लेकर, और ये चलाया था कि काला धन स्विस बैंक में है।
हम्म
और उस समय के गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यह कहा कि अगर हमारी सरकार आई तो हम स्विस बैंक के काले धन को लाएंगे और 15-15 लाख रुपए लोगों के खाते में पहुंचाने का काम करेंगे। लेकिन 2014 में जैसे ही केंद्र में सरकार आई, उसके बाद स्वामी रामदेव भी गायब हो गए, अपने व्यापार में लग गए, हजारों करोड़ से ज्यादा की उन्होंने प्रॉपर्टियां इकट्ठी कर ली, उनके व्यापार कहां से कहां पहुंच गए, 15 लाख रुपए तो खो ही गए खातों में से लोगों के। वो जो आंदोलन था वो प्रायोजित था, वो था भारतीय जनता पार्टी को लाभ देने के लिए और कांग्रेस को नुकसान पहुंचाने के लिए। लेकिन किसानों के आंदोलन के ऊपर ये शब्द बोलना, क्योंकि किसानों ने 750 किसानों की शहादत हुई है, और मैं नहीं समझता कि जब 1947 में हमारे देश में खाने के लिए अन्न नहीं था, बेरोजगारी थी, भुखमरी थी, उस समय किस तरीके से देश को आगे बढ़ाया, किसानों को मजबूत करके यहां तक अन्न के खदान भरे कांग्रेस ने।
हम्म हम्म
आज क्या कांग्रेस 750 किसानों की शहादत के ऊपर उसको भुनाने का शब्द जो उन्होंने बोला है कि भुना सकती थी कांग्रेस, हमें ऐसी जीत नहीं चाहिए, हम किसान के साथ हैं, अन्नदाता के साथ हैं, हम अन्नदाता का अपमान नहीं झेल सकते।
हम्म ठीक है, आ रहा हूं शर्मा जी, मैं आपके पास आ रहा हूं।
लेकिन मेरा कहना इस बात को लेकर है कि गौरव भाई, बात इस बात की है कि ठीक है, आज भारतीय जनता पार्टी की चुनावी परिणाम में जीत हुई है, परंतु पूरा हरियाणा जानता है कि जहां शिक्षक नाराज था, डॉक्टर नाराज था, नर्स नाराज थी, कर्मचारी नाराज था, आप कोई भी वर्ग उठा लीजिए, हर वर्ग नाराज।
जी जी बोलिए। हम्म
बैलेट पेपर में आप हार रहे हैं, 99% बैटरी बैकअप आ रहे हैं, और आप देखो जिस तरीके से चुनाव के जो इलेक्शन के जो डाटा थे वो जिस तरीके से आंकड़े बदल दिए 2 दिन के अंदर, तो ये सारी चीजें जो हुई है, ठीक है हम चुनाव आयोग में गए हैं, वहां सुनवाई भी होगी तो हम सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे, जो हमसे कमियां हुई है उनको भी दूर करेंगे, परंतु उसका मतलब ये नहीं है कि भाजपा के प्रवक्ता इतने अति उत्साह में आ जाएं कि भाई वो बिल्कुल ही ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
अगर ये बिल्कुल ठीक होते तो इनको मुख्यमंत्री नहीं बदलना पड़ता।
नहीं, हो सकता है गुरुनाम जी इसलिए कह रहे हो क्योंकि आपकी कांग्रेस, आपकी पार्टी के अंदर हरियाणा के अंदर जो अंतरकलह ज्यादा चल रही थी, हो सकता है इस वजह से।
अगर ये बिल्कुल ठीक थे तो 3 काले कृषि कानून वापस नहीं लेने पड़ते। मेरी बहन बिल्कुल ठीक कह रही थी, ये लड़ाई किसानों की लड़ाई थी और किसानों की लड़ाई कांग्रेस ने लड़ी है, लेकिन वो इसलिए नहीं लड़ी कि हम किसानों की शहादत पर जश्न मनाएं।
हम्म
किसानों की शहादत पर आज भारतीय जनता पार्टी जश्न मना रही है। और मैं तो बल्कि एक बात और कहना चाहूंगा गौरव भाई, साथ में जोड़ रहा हूं, अभी आपने सुना होगा कि SPSC के अंदर एक डिक्लेरेशन की है कि अन्य प्रदेशों के बच्चे यहां पर बिना डोमिसाइल के भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, बिना डोमिसाइल के।
हम्म हम्म
आप देखिए कितनी गंभीर स्थिति है कि दूसरे प्रदेशों के बच्चे आकर यहां पर नौकरी पाएंगे और हरियाणा के बच्चों को बेरोजगार कर दिया जाएगा।
आ रहा हूं शर्मा जी, मैं आपके पास ही आ रहा हूं।
वो कहते हैं कि आप स्वयं घोषित, स्वयं हस्ताक्षरित आप लिख दीजिए खाली कि मैं हरियाणा का निवासी हूं। जैसे आपने अभी देखा होगा कि हिमाचल का एक अश्वनी गुप्ता था, उसको यूपीएससी के अंदर अंधों के कोटे में टॉप रैंक दे दी गई, जबकि उसके नाम ड्राइविंग लाइसेंस है, वो गाड़ी चलाता है, वो परमाणु में रहता है, हिमाचल का रहने वाला है, हरियाणा का निवासी बताकर एचपीएससी में टॉप रैंक दे दिया। हरियाणा के बच्चे कहां जाएंगे? अब आपने डोमिसाइल भी खत्म कर दिया, तो हरियाणा के बच्चों को तो हाकी मारते जा रहे हो आप। और उसके बाद आप इतने उत्साह में, इतने घमंड में आ रहे हो कि आप बैठकर दूसरी पार्टी की बात ही सुनने को तैयार नहीं है। कैसा लोकतंत्र है? विपक्ष का काम क्या है? विपक्ष का काम है कि जनता की आवाज को उठाना। अगर विपक्ष अपना काम नहीं कर पाया तो उसको विपक्ष कहलाने का कोई अधिकार नहीं है।
ठीक।
किसान के साथ अन्याय हुआ, हम साथ खड़े हुए। कर्मचारी के साथ अन्याय हुआ, हम साथ खड़े हुए। टीचर के साथ अन्याय हुआ, हम साथ खड़े हुए। छात्रों के साथ अन्याय हुआ, हम साथ खड़े। और आज भी हम कहते हैं हम मजबूती से विपक्ष की भूमिका निभाएंगे और सरकार कोई भी गलत काम करेगी तो वो गलत काम हम हरियाणा प्रदेश की जनता के साथ नहीं होने देंगे। हम जनता के साथ खड़े हैं और इस घमंड को निकाल दो कि केंद्र में भी हम है और प्रदेश में भी हम है। जनता से बड़ा कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। ठीक है, आज मशीनों में गड़बड़ करके जीत तो गए हो, लेकिन जिस दिन ये जनता सड़कों पर उतर आई उस दिन बांग्लादेश ना बन जाए, ये सोच लेना। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे प्रधानमंत्री निवास के अंदर भी ये जनता घुस जाए जैसे बांग्लादेश में घुसी थी। ऐसे हालात खड़े मत करो, ऐसी परिस्थितियां खड़ी मत करो, इतना घमंड मत दिखाओ। ये जनता है, जनता जनार्दन है। आपने जनता की वोट से चुनाव नहीं जीता, आपने बेईमानी से चुनाव जीता है। हरियाणा का बच्चा बच्चा बोल रहा है। ये अग्निवीर जो तुमने बनाए थे वो सैनिक बोल रहे हैं, उनकी माँ बहन बोल रही है, उनके माँ बाप बोल रहे हैं, ये किसान बोल रहा है, ये हमारी बहन बेटियां बोल रही हैं, ये पहलवान बोल रहे हैं, हरियाणा का बच्चा बच्चा बोल रहा है।
ठीक है सर,
ये जो जीत है ये बेईमानी की जीत है, ये जनता की दी हुई जीत नहीं है ये।
ठीक है, ठीक ठीक है, रामराज शर्मा जी, ठीक है सर। शर्मा जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे।
जी।
और दूसरी चीज ये है कि भारतीय जनता पार्टी जो है गुरनाम चढ़ूनी जी के बयान को किस तरीके से देख रही है, चूंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी तरफ से ये भी कहा गया है और आपकी पार्टी की तरफ से सुधांशु त्रिवेदी जी को मैं सुन रहा था तो उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि इस तरीके के आंदोलन जो है कहीं ना कहीं राजनीतिक और यहाँ पर आंदोलन करने के लिए और पार्टी के लिए ऐसा आंदोलन क्रिएट करते हैं।
देखो, गुरनाम सिंह जी की स्टेटमेंट से साफ साफ जाहिर हो गया भाई ये आंदोलन प्रायोजित था और कांग्रेस पार्टी ने इसको फाइनेंस कर रखा था और कांग्रेस पार्टी इसके पीछे कांग्रेस पार्टी थी और ये किसान के भेष में कांग्रेसी कार्यकर्ता थे।
हम्म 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 हम्म
इनके प्रवक्ता ने भी ये माना था, जब अरविंद शर्मा जी का महम में विरोध हुआ था तो आप ही के चैनल पर इनके प्रवक्ता थे, उसने कहा हाँ मैं स्वीकार करता हूं ये कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
हम्म
तो किसानों के पास इतना समय का, किसान तो अपने खेत में काम करेगा।
हम्म
ये कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता थे और इसकी चटोनी जी ने एक चीज और कही, वो टिकट विकट के बारे में कह रहे थे, इसका मतलब इनके और कांग्रेस के बीच में कोई गहरी डील हुई थी और वो डील कांग्रेस ने मतलब उस पर कांग्रेस खरी नहीं उतरी, इसलिए गुरनाम सिंह जी की जो आत्मा थी, उनकी आत्मा की आवाज पर वो बोल रहे थे, वो कांग्रेस पार्टी को वो कोस रहे थे, वो एक तरह से अगर माहौल हमने बनाया, माहौल हमने बनाया, इसका मतलब किसने बनवाया? इसका मतलब कांग्रेस पार्टी ने उनको मैनिपुलेट कर रखा था, उनको प्रायोजित था कांग्रेस पार्टी द्वारा। दूसरा, ये किसान हितैषी होने का नौटंकी कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी वाले। सबसे ज्यादा किसान विरोधी ये हैं। इन्होंने सेक्शन 4(6 का नोटिस थमा के सस्ते भाव में किसान की जमीन हड़प ली और महंगे भाव में बिल्डरों को बेच दी। इनको शर्म आनी चाहिए, ये किसान हितैषी होने का नौटंकी कर रहे हैं। दूसरा, इनके टाइम में किसान की उपज थी जो किसान की उपज का क्या भाव था, किसान की फसलों का आज क्या भाव है? 24 फसलें MSP का खरीद रहे हैं, एक एक दो दो रुपए के चेक, एक एक दो दो रुपए के चेक,
आऊंगा विनय जी, लौटूंगा मैं आपके पास प्रतिक्रिया लेने।
एक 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 दो दो रुपए के चेक, एक एक दो दो रुपए के चेक प्राकृतिक आपदा में इनके टाइम आते हैं, पूछे थे।
जी जी, संतोष जी आपके पास भी लौट रहा हूँ। हम्म
अरे आपको शर्म आनी चाहिए, चेक की फोटो कॉपी चाहिए तो मैं दे सकता हूं आपको। दूसरा, किसान और मजदूर के बच्चों को इन्होंने नौकरियां नहीं दी, ये नौकरियों की बात करते हैं।
हम्म हम्म
अरे कैसे आपके टाइम में भर्ती होती थी, आप याद कीजिए, मुख्यमंत्री के क्षेत्र से बाहर के बच्चे तो नौकरी दे लगते थे। अरे निवासी हलकों के बच्चे नहीं पढ़ते क्या? सारी नौकरियां निवासी उसे मुख्यमंत्री के क्षेत्र बांट दी। उस टाइम में कैसे भर्तियां होती थी? परिवारवाद, क्षेत्रवाद, भाई भतीजावाद, जातिवाद, इस वाद के आधार पर नौकरियां मिलती थी। आज मेरिट के आधार पर किसान का बेटा, मजदूर का बेटा, गरीब का बेटा, जिसकी 3 पीढ़ी खाली चली गई, कोई चपड़ासी नहीं लगा था, आज बिना खर्चे बिना पर्ची मेरिट के आधार पर चलान अफसर लग रहा है। ये गौरव की बात है, ये हमारी सरकार लगा रही है, ये आदरणीय नायब सिंह सैनी की सरकार लगा रही है। आज भी 25,000 बच्चों का रिजल्ट आउट हुआ है, जो इनकी भर्ती रोको गैंग है, उसमें वो बच्चे नौकरी नहीं लगने दिए थे, चुनाव आयोग में शिकायत करके उनकी भर्ती रुकवा दी थी। और उससे पहले भी बहुत बच्चे नौकरी लग जाते, इनका भर्ती रोको गैंग माननीय हाईकोर्ट में जाके स्टे ले लेता था, और फिर भी सबसे ज्यादा नौकरी बच्चे हमने लगाए, और वो भी बिना खर्ची बिना पर्ची मेरिट के आधार पर।
हम्म
तो इनके टाइम में ठेकेदारी प्रथा होती थी। इनके टाइम में मुख्यमंत्री क्या करता था, हर डिपार्टमेंट में अपने ठेकेदार अपॉइंट कर लेता था, ठेकेदार पैसे लेकर भर्ती करता था और 2, 4, 6 महीने बाद उसको धक्के दे देता, ना उसका PFESI देता, ना उसको पैसे सैलरी देता, फिर पैसे लेकर दूसरे को भर्ती कर देता, फिर उसके साथ ऐसा ही करता, फिर तीसरे को पैसे लेकर।
हम्म हम्म चलिए।
हमने उस ठेकेदारी प्रथा को खत्म करा।
और कौशल रोजगार निगम लेकर आए। और ये वही बच्चे कौशल रोजगार निगम में जो इनके टाइम के भर्ती हुए थे, जो इनके ठेकेदारी प्रथा में थे, हमने ठेकेदारी प्रथा को तोड़ा और इन बच्चों को रिटायरमेंट तक रोजगार की गारंटी दी। ये हमारी सरकार कर रही है। और ये कह रहे हैं अग्निवीर के बारे में, ये कह रहे हैं, इन्होंने खूब प्रचार करा अग्निवीर के बारे में, इनको ABCD का नहीं पता अग्निवीर क्या है। अग्निवीर का मतलब है आंतरिक रूप से हमारे देश को मजबूत करना। फौजी होता है जो फौजी, वो लॉ एंड ऑर्डर के मामले में, सुरक्षा के मामले में, डिसिप्लिन के मामले में वो अव्वल नंबर का नागरिक होता है। और जो अग्निवीर में कुछ तो बच्चे वहीं मेरिट के आधार पर रह जाएंगे, जो वापिस आएंगे हमने उनको उनके लिए आरक्षण दिया। हमारी सरकार, हमारी फोर्स में, फायर ब्रिगेड में, अन्य नौकरियों में हम अग्निवीर को नौकरी देंगे, प्राथमिकता देंगे। दूसरा, आर्म लाइसेंस में हम अग्निवीर को प्राथमिकता देंगे, आर्म लाइसेंस उनके बनाए जाएंगे। तीसरा, प्राइवेट सेक्टर में भी वो अपना काम भी शुरू कर सकते हैं, इतना पैसा भी उनको मिल जाएगा। और चौथा, प्राइवेट सेक्टर में उद्योगपतियों ने भी मांग करी है, बस जो अग्निवीर नौकरी ना मिले हम उनको नौकरी देंगे और अच्छी सैलरी देंगे। ये तो आम के आम गुठलियों के दाम। जो हमारी फोर्सेज में जितनी संख्या होती थी उतनी संख्या आज भी है। इसका अग्निवीर का उद्देश्य है आंतरिक रूप से हमारे भारत को, हमारे देश को मजबूत करना।
ठीक।
इनको पता ही नहीं अग्निवीर है क्या। इन्होंने खूब प्रचार किया, लेकिन प्रदेश की जनता ने इनकी बात प्रदेश की जनता ने इनकी बात नहीं मानी।
दिनेश जी लौटूंगा संतोष जी। जी जी ठीक है, ठीक है सर,
ये एक चीज कर रहे हैं अब, ये हारने के बाद में ये शोर मचा देते हैं।
ठीक है शर्मा जी।
ये मेरे बड़े भाई हैं, मैं इनका सम्मान करता हूँ। ये बहुत अपशब्द इन्होंने बोला, पहले भी बोला था, आपके चैनल पर बोला था, लेकिन मैंने जनता जनार्दन के ऊपर छोड़ दिया तो कोई बात नहीं, हमारे बड़े भाई हैं। ये फैसला प्रदेश की जनता करेगी और जनता भगवान का रूप है और जनता ने इनको सबक सिखाया। ये तो रावण से भी ज्यादा घमंड हो गया था।
ठीक है, ठीक है शर्मा जी, मैं आपके पास, ठीक है, ठीक है, आपने बिल्कुल बिल्कुल सम्मान से ही जो है बात आगे बढ़ती है, कोई दिक्कत नहीं है।
सब नहीं, बड़े भाई हम सम्मान करते हैं, हम सम्मान करते हैं इनका।
आपकी सरकार जो है 17 अक्टूबर को यहाँ पर शपथ लेने जा रही है। संतोष जी मैं आपके पास आ रहा हूं और सवाल मेरा यही है कि क्या इस तरीके से जो बयान सामने आया कहीं ना कहीं किसानों को आहत नहीं पहुंचाते इस तरीके की क्या बयान? किसानों की जो उम्मीद होती है और किसान जो है पूरी उम्मीद के साथ में जो है आगे आते हैं और जो है अपनी मांगों को, किसानों की मांगों को सरकार के समक्ष रखते हैं और कहीं ना कहीं विपक्ष अगर भूमिका में साथ देता है तो ठीक है, अदरवाइज किसान जो अपने पूरे सम्मान के साथ में जो है अपनी मांगों को लेकर आते हैं तो किसानों को क्या आहत नहीं पहुंचाते हैं, क्या चोट नहीं पहुंचाते हैं इस तरीके के बयान? जब किसान नेता इस तरीके के बयान सामने देकर आते हैं कि हमने माहौल बनाया किसी पार्टी के लिए, तो आप बताएं कि किस तरीके से देख रही हैं? जी संतोष।
देखिए, ये बयान खुद में दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि ये बयान जो जिस तरह से आया है, इस बयान का कोई मतलब ही नहीं है। क्योंकि जब जो किसान थे आंदोलन पर बैठे थे, उनका एक ही डिमांड थी कि हमें एमएसपी दिया जाए, और अगर सरकार चाहती तो आराम से उनको एमएसपी दे सकती थी। जैसे लगातार अब सरकार जो है वो घोषणाएं कर रही है कि हम 24 फसलों पे एमएसपी दे रहे हैं, लेकिन मैं पूछना चाह रही 24 फसलें हैं कौन सी? ये बता दें कि 24 फसल कौन सी है, मैं मान जाऊंगी, क्योंकि 24 फसल है ही नहीं जिन पे ये एमएसपी की बात करें। एमएसपी ये कुल मिलाकर जितनी फसलों पे दे दें, हम तो उतनियों पर लेने के लिए किसान तैयार है, सबसे पहली चीज। दूसरी बात, किसान के साथ हमेशा ये दुर्भाग्य रहा कि किसान तो खुद तो जमीन बोता ही बोता है, उसके बच्चे फौज में भर्ती होते हैं। ये जो बैठे हैं ना एसी कमरों में बैठे, इनका कोई बच्चा आज तक शहीद नहीं हुआ है, ना उनके लिए उनकी कोई पॉलिसी है। अब ये अग्निवीर पे बहुत सारे व्हाट्सएप पे ज्ञान आता है, ये बांटते रहते हैं। मैं एक फौजी की बेटी हूं, मैं जानती हूँ कि अग्निवीर क्या है। अग्निवीर देश की सुरक्षा के साथ बहुत बड़ा धोखा है, क्योंकि 4 साल के लिए कौन मरेगा वहां, कौन मरेगा? 4 साल के बाद उनके परिवार को कौन संभालेगा? यहाँ तो पुलवामा में हमला हुआ, 44 लड़के मतलब खड़े खड़े गाजर भर के छोरे शहीद हो गए। उनको शहादत का दर्जा नहीं है, मैं आपको बताऊं आपके चैनल के माध्यम से, वो शहीद नहीं हुए, वो केवल मरे हैं, क्योंकि शहादत का उनको कोई भी जो बेनिफिट होता है वो नहीं है, ना उनके परिवार की सुरक्षा के लिए कोई प्रोविजन है सरकार के पास, क्योंकि सरकार लोगों के लिए काम नहीं करती। दुर्भाग्य इस बात का है। वो जो 44 लड़के मरे, आज तक इंक्वायरी क्यों नहीं हुई? मुझे ये बता दो। मैं जम्मू कश्मीर में रही हूँ, मतलब 300 किलो आरडीएक्स एक गाड़ी लेकर आती है, जहां 2500 सैनिक जाने होते हैं, वहां 300 किलो आरडीएक्स लेकर एक गाड़ी कैसे आ जाती है? और पहली 5 बसें बुलेट प्रूफ थी, उस व्यक्ति को इतना तक ज्ञान था, तो वो छठी बस में ही टक्कर मारती है। और वहां पर जब शहादत हो जाती है, वहां के गवर्नर रक्षा मंत्री को बोलते हैं कि ऐसा ऐसा हो गया, प्रधानमंत्री जी को बोलते हैं ऐसा ऐसा हो गया, वो कहते हैं आप शांत रहिए। जिस देश के 44 लड़के इस तरह से मारे जाएं, वो सैनिक मारे जाएं, क्योंकि उनको मैं शहीद इसलिए नहीं कह रही क्योंकि उनको शहीद का दर्जा नहीं मिला है, आज तक इंक्वायरी नहीं हुई है। क्या देश के मुखिया की ये जिम्मेदारी नहीं है जिस देश के सैनिकों के ऊपर इतना बड़ा हमला हो उसकी इंक्वायरी आज तक ना हो, मीडिया एक बात उसको उठाए ना, किसानों की शहादत पर भी मीडिया एक शब्द ना बोले, सारे मीडिया को बांध रखा है, कोई शब्द निकाल नहीं सकता। तो मेरा कहने का मतलब ये है, हालात बेहद खतरनाक है, लोकतंत्र को खत्म किया जा रहा है। ये कुछ गिने चुने लोग हैं, इनको सुबह सुबह व्हाट्सएप ज्ञान आ जाता है, उस व्हाट्सएप ज्ञान में ये सब कुछ एक इकट्ठा कर देते हैं, उनको कोई लेना देना नहीं इस देश से, कोई लेना देना नहीं है गाय से। आप मैं दिखाऊं, आप आओ।
ठीक है मैडम, आप इतनी सारी जो है बातें कर रही हैं।
गाय, मैं आपको गाय की बात करूं, यहाँ आप शाम को एक राउंड लगा के देखो, मैं सैकड़ों गाय सड़क पर,
ठीक है, ठीक है, आपने इतनी सारी बात की तो आपने क्या आपको लोकतंत्र पर बात कर रही हैं, आप क्या किसान आंदोलन पर बात करेंगी? मैम, जब किसान आंदोलन जब होते हैं तो क्या आप उनसे जो है कहीं ना कहीं विश्वास उठता हुआ नजर आएगा? इस तरीके के बयान जो है एक बड़े ओहदे पर बड़े जिम्मेदार व्यक्ति। जी ठीक है,
इसका डबल नुकसान है। सबसे पहली चीज तो बीजेपी ये सोचेगी कि ये तो प्रायोजित थे। सबसे पहली बात तो यही है, क्योंकि पहले भी बीजेपी यही कहती आई है कि किसान जो बैठे हैं उन किसानों में कांग्रेस के कुछ लोग बैठे हुए हैं।
ठीक है, मैं फाइनल कमेंट की तरफ जा रहा हूं। ठीक है,
ये पहले भी स्टेटमेंट बीजेपी की तरफ से आई है।
ठीक है मनोज जी, ठीक है मैम, आपका फाइनल कमेंट हो गया। ठीक है, मैं मनोज जी, समय का अभाव है थोड़ा सा। मनोज जी, आप एक लाइन में जो है सेंटेंस कीजिए, क्या आने वाले समय में जिस तरीके से आंदोलन होते हैं, किसान अपनी मांगे रखते हैं राज्य की सरकारों के खिलाफ या केंद्र की सरकारों के खिलाफ जो है, क्या आपको लग रहा है इस तरीके के जब बयान आएंगे तो जो रूरल एरिया में जो रहते हैं किसान हैं, छोटे किसान हैं या बड़े किसान हैं, वो वहां तक पहुंच पाएंगे? मनोज जी।
आपने सही बताया कि इस तरह का स्टेटमेंट जरूर है कि जो फार्मर्स का जो एजिटेशन है तो उसको गवर्नमेंट जो है, कोई भी गवर्नमेंट है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, उसको सीरियसली नहीं लेगी। तो फार्मर्स को भी ऐसे नेता जो कि इलेक्शन भी लड़ लेते हैं तो मौका मिलता है और कोई पार्टी में ज्वाइन भी कर जाते हैं।
बिल्कुल,
अगर अन्ना हजारे मूवमेंट का भी बात करें तो उस समय भी जो है अरविंद केजरीवाल बोल रहे थे कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा।
वहां से भी पार्टियां निकलती हुई देखे हैं, वहां से भी मुख्यमंत्री निकले हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप जी। ठीक है दिनेश जी, दिनेश जी एक लाइन में, फिर शर्मा जी आपका फाइनल कमेंट लूंगा। दिनेश
तो अभी मैं तो एक ही बात कहूंगा कि जिस तरीके से 2012-13 के अंदर लोकपाल बिल को लेकर और काले धन को लेकर जो आंदोलन चलाए गए, निश्चित तौर पर वो अपने आप को साबित करते हैं कि वो प्रायोजित थे।
जी।
अगर वो प्रायोजित नहीं होते तो काला धन आज तक इतने साल हो गए कहीं दिखाई नहीं देता। लेकिन हमारे खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के लोग बैठकर जो ये बातें बोलते हैं कि किसानों की जमीन हड़प ली, वो कर लिया, 10 साल से केंद्र में बैठे हो, 10 साल से हरियाणा में बैठे हो, सत्ता आपके हाथ में है, सारी एजेंसियां आपके हाथ में, पर 10 साल के अंदर आज तक जितने आरोप लगाए, जितने लगाए, आज तक एक आरोप को सिद्ध करके नहीं दिखाई पाई भारतीय जनता पार्टी।
चलिए सर, हो गया आपका, चलिए ठीक है, हो गया आपका, 2012 पे पहुंच रहे हैं आप जो है।
केवल और केवल हरियाणा प्रदेश की जनता के हितों,
ठीक है, रामराजी शर्मा जी, आपका फाइनल कमेंट क्या रहेगा? जी।
देखो, जिस तरह से देवतुल्य जनता जनार्दन ने केंद्र में विश्व के सबसे
जनता तो साथ खड़ी होगी और जनता की हर
जी।
लोकप्रिय और ताकतवर प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को आशीर्वाद दिया है, ऐसे ही हरियाणा में भी बहुत ही लोकप्रिय जनता के लाडले शक्ति बरादरी के मसीहा आदरणीय नायब सैनी जी को आशीर्वाद दिया है।
आवाज के साथ हम आवाज मिलाएंगे। हमें सड़क से लेकर संसद तक और सड़क से लेकर विधानसभा तक हम किसी वर्ग की आवाज को दबने नहीं देंगे।
तो मैं समझता हूं तीसरी बार जैसे हमारी सरकार बनाई है, ये विश्व के सबसे लोकप्रिय और ताकतवर प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी की नीतियों की जीत है, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों की जीत है, हमारे संगठन कौशल पंडित मोहनलाल बड़ौली जी की, उनके संगठन की जीत है। हमारे नायब सिंह सैनी जी जो जन जन के चेते हैं और जनता के बीच में रहते हैं, छत्तीस बरादरी के मसीहा हैं, ये उनके व्यक्तित्व की जीत है, उनकी नीतियों की जीत है और ये 36 बरादरी की जीत है, हमारे भाईचारे की जीत है।
चलिए ठीक, तो बहुत बहुत शुक्रिया।
और देश।
समय का अभाव है इसलिए मुझे माफी के साथ आपको रोकना पड़ रहा है। और रामराज शर्मा जी, दिनेश अग्रवाल जी और संतोष दहिया, मनोज कुमार वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर आप सभी मेहमान हमारे साथ चर्चा में शामिल हुए। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। Thank you so much for joining us today. लेकिन मसला में यही सवाल है कि क्या जिस तरीके से जो है आप गुरनाम चढ़ूनी के बयान को जिस तरीके से राजनीति में लिया जा रहा है उसकी गर्माहट यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन उनकी तरफ से स्टेटमेंट आना बाकी है कि किस तरीके से क्या अपना निजी तौर पर जो है यह उनका बयान है या फिर उनकी पार्टी से या फिर किसान मोर्चा से संबंधित ये बयान, ये इस पर जो है उनका बयान आना बाकी है। फिलहाल मसला में इतना ही। नमस्कार।
Through constant innovation,